नमस्कार, यह है Baat Indore Ki और मैं हूँ अरविंद तिवारी। आज हम बात करेंगे एक था इंदौर और एक है इंदौर। एक था इंदौर, शुरुआत यहां से करते हैं। हमने तो अपने पुरखों और बड़े बुजुर्गों से सुना है कि इंदौर के महाराजा यशवंतराव होलकर द्वितीय को जब इलाज के लिए विदेश जाना पड़ा तब उन्हें अपनी प्रजा की पीड़ा का एहसास हुआ। दूरदर्शी महाराजा ने वहां से लौटने के बाद इंदौर में एक सात मंजिला अस्पताल का निर्माण बहत्तर साल पहले करवाया और इस अस्पताल में मध्य प्रदेश ही नहीं, उस समय मध्य प्रदेश के बाहर के, उस समय जब रियासतें थी तो रियासतों के, अन्य रियासतों के, अन्य ठिकानों के लोग भी इलाज के लिए आते रहे। और आज बहत्तर साल से ये इमारत इंदौर की सेवा भावना और यहाँ के शासकों की दूरदर्शिता का जीवंत स्मारक है। यही बात खत्म नहीं होती है। कॉटन किंग सर सेठ हुकुमचंद, जिनका विश्व के कॉटन कारोबार में अपना एक अलग नाम था, जिन्हें दानवीर सेठ हुकुमचंद भी कहा जाता था, ने होलकर शासकों की इस परंपरा को आगे बढ़ाया और इंदौर में Kalyanmal nursing home, Hukumchand polyclinic, Prem Kumari Devi अस्पताल जैसे कई अस्पताल बनवाए, जिनमें नाम मात्र के शुल्क पर जनता का इलाज होता था। हमने यह भी सुना है कि शहर में डॉक्टर एस के मुखर्जी जैसे डॉक्टर भी थे, जिन्हें जनता देवता की तरह पूजती थी और जिनके कारण सालों तक इस शहर में दस, बीस, पचास और सौ रुपए में मरीजों का इलाज होता रहा। डॉक्टर उनकी आंखों की शर्म करते थे कि जब तक डॉक्टर मुखर्जी जिंदा हैं और वो दस, बीस और पचास रुपए में लोगों का इलाज कर रहे हैं तो हम उन्हें कैसे लांग सकते हैं। इस शहर में भी, भी डॉक्टर कुसुम सिंह जैसी डॉक्टर हैं, जिन्होंने कैलाश नर्सिंग होम के नाम से एक अस्पताल बनवाया और कुछ साल पहले तक बीस रुपए में महिलाओं का इलाज करती रही। उनकी आज भी मिसाल दी जाती है। और भी कई नाम है इस शहर में जिन्हें हम भूलते नहीं हैं उनकी सेवा भावना के कारण, और उन्हें भी भगवान की तरह पूजा जाता था। अब बात करते हैं आज के इंदौर की। एक है इंदौर।
चौथराम अस्पताल, मेदांता अस्पताल, Bombay hospital, CHL hospital, Shalby hospital, Gokuldas hospital, Apple hospital, राष्ट्रीय अपोलो हॉस्पिटल और न जाने कितने नाम के आप गिनाते गिनाते थक जाएँ, लेकिन नाम खत्म नहीं होते। लेकिन सेवा वेवा तो दूर, यहाँ पर इलाज कराना मतलब मुसीबत मोल लेना है। और कोरोना संक्रमण के दौर में तो यह अस्पताल जिस तरह से शहर के लोगों को लूट रहे हैं, जी हाँ मैं यही कहूँगा कि लूट रहे हैं, ऐसा लगता है कि अब हमारा कोई रहनुमा बचा नहीं है। लूट मचा रखी है इन अस्पतालों ने, क्या क्या नहीं कर रहे हैं ये अस्पताल। तो मतलब इंदौर की जनता का भ्रम टूटने लगा है कि इस शहर में कभी चिकित्सा सेवा को पुण्य के काम के रूप में भी जाना जाता था। ये लोगों का भ्रम टूटने लगा। हम चिंतित हैं, इस शहर के लोग चिंतित हैं, हम कुछ कहने की स्थिति में नहीं है। हालात इतने बिगड़े हुए हैं कि निजी अस्पतालों के कारण पूरे प्रदेश ही नहीं देश में भी इंदौर का नाम खराब हो रहा है। एक लाख रुपए एडवांस, तीन हजार से पांच हजार रुपए आइसोलेशन चार्ज, तीन हजार से पांच हजार रुपए का इमरजेंसी चार्ज, पांच हजार से लेकर दस हजार ग्यारह हजार रुपए तक का रूम रेंट, एक वक्त की डॉक्टर की फीस, विजिट फीस तीन हजार से पांच हजार रुपए, पीपी किट के चार्ज तीन हजार रुपए, नेबुलाइजेशन के नाम पे साढ़े सात सौ रुपए पर नेबुलाइजेशन। यानी इन अस्पतालों में यदि आपको भर्ती होना है और इलाज कराना है तो पर डे तीस हजार से लेके चालीस हजार रुपए तक के खर्च का इंतजाम कर लीजिए। मेरे एक राजनीतिक मित्र बिल्कुल सही कहते हैं कि यदि आपके पास दो तीन लाख रुपए का बंदोबस्त नहीं है तो आप इन अस्पतालों में इलाज के बारे में सोचिए ही मत। लूट सके तो लूट, जितना लूटना हो लूट लो, कोई सुनने वाला नहीं है। मुख्यमंत्री कहते हैं, कमिश्नर कहते हैं, कलेक्टर कहते हैं, लेकिन कर कोई कुछ नहीं पाता। ऐसा लगता है ये अस्पताल बेलगाम हो गए हैं, किसी की नहीं सुनते हैं, जनता के दर्द और इस शहर से इनका कोई सरोकार नहीं है। आज ही मेरे एक पत्रकार साथी ने मुझे फोन किया और कहा कि मेरा एक परिचित यूनिक अस्पताल में भर्ती है और पचास हजार रुपये रोज का खर्च आ रहा है, क्या आप कुछ मदद करवा पाएंगे?
मदद के लिए आप कहें तो डॉक्टर्स और इन अस्पतालों के संचालकों का सीधा जवाब रहता है, कोरोना संक्रमण के इस दौर ने हमारे खर्चे बढ़ा दिए हैं, हमें अपने स्टाफ पे एक्स्ट्रा पैसा खर्च करना पड़ रहा है, हमें पीपी किट्स पर बहुत खर्चा करना पड़ रहा है, हमारा स्टाफ जो है वो सुरक्षित रहे इसके लिए हमको एहतियातन तमाम इंतजाम कर रहे हैं, इसलिए पैसा बढ़ गया है। लेकिन कितना बढ़ेगा, कितना पैसा लेंगे आप? कुछ दिनों पहले हमने देखा कि गोकुलदास अस्पताल में भर्ती एक फौजी जब वहां से डिस्चार्ज हुआ तो उनकी पत्नी ने अपनी जो व्यथा सुनाई, उसके बाद हमारा सिर शर्म से झुक गया था। कार्रवाई हुई गोकुलदास अस्पताल पे, लेकिन 10-15 दिन बंद रहा अस्पताल, फिर चालू हो गया और फिर वही लूट का दौर शुरू हो गया। कुछ दिनों पहले हमने एप्पल हॉस्पिटल का केस देखा, वहां पे किस तरह की लूट हो रही थी। तीन हजार रुपए पीपी किट्स के नाम पे, तीन हजार रुपए आइसोलेशन चार्जेस के नाम पे सरकारी डॉक्टर वहां पे विजिट कर रहे हैं मरीजों को देखने के लिए, और वो पर विजिट तीन से पांच हजार रुपए ले रहे हैं। इंतहा हो गई है इस लूट की। आखिर इस शहर की जनता की कौन सुनेगा? हमारे नुमाइंदे चुप क्यों हैं? इस शहर से उनका भी तो वास्ता है, इस शहर के लोगों ने उन्हें भी तो अपना जनप्रतिनिधि चुना है। वे हमारी आवाज आखिर क्यों नहीं बन रहे हैं? कब तक हम परेशान होते रहेंगे और कोई हमारी सुनेगा नहीं? जनता चीख चीख कर कह रही है, लेकिन उसकी बात कोई सुनने वाला नहीं। Aurobindo hospital, Index hospital, MRTB hospital और एमटीएच हॉस्पिटल जो कि कोविड हॉस्पिटल के रूप में चिन्हित हैं, अब जरा वहां पे की बात करें। अरविंदो हॉस्पिटल में तो एडमिशन ही नहीं हो पा रहा है, फुल है हॉस्पिटल, आईसीयू तो दूर, जनरल वार्ड भी, बेड भी मिलना मुश्किल है, बेड भी रिकमेंड से मिल रहा है। इंडेक्स हॉस्पिटल की क्या हालत है ये हमसे छिपी हुई नहीं है। एमआरटीबी हॉस्पिटल जो थोड़ा ठीक ठाक सरकारी अस्पताल माना जाता है, वहां पर भी बिना रिकमेंड के एडमिशन नहीं हो रहा है। अब रहा एमटीएच हॉस्पिटल, तो एमटीएच हॉस्पिटल का तो नाम सुनते ही डर लगने लगता है, और डर लगना स्वाभाविक भी है। जिस अस्पताल में तीन दिन में इकतालीस मौतें हो जाए और अस्पताल प्रशासन के कान पर जू तक नहीं रहेंगे, और वो डिनाई करता रहे कि नहीं हमारे यहां ऐसा नहीं हुआ है, भ्रम फैलाया जा रहा है, तो क्या कहा जाए। एमटीएच हॉस्पिटल की हालत यह है कि वहां पर आपकी केयर तभी हो पाएगी जब आपके लिए सांसद, कलेक्टर या शहर का कोई विधायक फोन करे। यदि आपकी कोई सुनने वाला नहीं है तो अस्पताल में भी आपकी सुनवाई नहीं होगी। मैंने खुद ऐसे तीन चार केसेस वहां देखे हैं कि जब डॉक्टर्स ने कहा मुझसे कि पेशेंट बिल्कुल फिट है, ठीक है, और कल हम उसको डिस्चार्ज कर रहे हैं। तो आधा घंटे बाद, एक घंटे बाद सूचना मिली कि वो पेशेंट तो दम तोड़ चुका है। आखिर किस पर हम भरोसा करें? Doctor Sumit Shukla MTH hospital के इंचार्ज हैं। उन्हें यह सोचकर वहां की जिम्मेदारी दी गई थी कि बड़े अस्पताल को बहुत अच्छे से चला चुके हैं, इसलिए एमटीएच अस्पताल को तो और अच्छे से चलाएंगे। लेकिन एमटीएच हॉस्पिटल के हाल बेहाल हैं और इसके लिए जो लोग गुनाहगार हैं उसमें डॉक्टर सुमित शुक्ला भी एक हैं। हमारी नज़र में सुमित शुक्ला भले ही गुनाहगार हो सकते हैं, लेकिन सरकार की नज़र में नहीं। सरकार तो उन्हें बहुत काबिल मानती है और इसी काबिलियत के कारण उन्हें इंदौर के सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल का भी दायित्व सौंप दिया गया है। गनीमत है कि अभी सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में मरीज भर्ती होना शुरू नहीं हुए, अन्यथा वहां का नज़ारा क्या होगा। कुल मिलाकर एमटीएच हॉस्पिटल की जो हालत है ना, उसको सुनकर हम सिहर जाते हैं। तो फिर कहां आखिर आप और हम अपने परिजन के बीमार होने की स्थिति में उसे ले जाएं। प्राइवेट हॉस्पिटल्स का मैंने आपको पूरा नज़ारा बता दिया, क्या स्थिति है इंदौर के उन 10 बड़े अस्पतालों की जहां प्रशासन ने सरकारी अस्पताल या कोविड के जो चिन्हित हॉस्पिटल हैं, अरविंदो, इंडेक्स, एमआरटीबी या एमटीएच, उनके फुल होने की स्थिति में मरीजों के इलाज के लिए 30% बेड सुरक्षित रखे हैं, लेकिन वो आम आदमी की पहुंच से बाहर है। यदि आप अपने से जुड़े किसी व्यक्ति के लिए सांसद से, विधायक से, मंत्री से, कमिश्नर से या कलेक्टर से फोन करवाने का मादा रखते हैं, तभी इन बड़े अस्पतालों में इलाज के बारे में सोचिए और साथ में यह भी सोच के रखिए कि यहां आप जिसे भी भर्ती कराएंगे उसके लिए 2 से 3 लाख रुपए का बंदोबस्त होना बहुत जरूरी है। हाल बेहाल है, हमारी चिंता बढ़ना स्वाभाविक है और हमारी चिंता इसलिए बढ़ रही है कि इंदौर में अभी तक करीब 14,000 लोग कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि पूना की तुलना में ये बहुत कम है, फला शहर की तुलना में ये बहुत कम है, लेकिन हमारे चेहरे पर तो चिंता की लकीरें हैं। स्वाभाविक है, क्योंकि इंदौर में अभी तक 411 लोग कोरोना से दम तोड़ चुके हैं और करीब 4000 लोग कोरोना की बीमारी का अलग-अलग अस्पतालों में इलाज करा रहे हैं या होम आइसोलेशन की स्थिति में। अस्पतालों के आईसीयू फुल हैं। मैं तो बात कर रहा हूं उन निजी अस्पतालों की भी जिन्हें कोविड के 30% मरीजों के इलाज की व्यवस्था करने को कहा गया, वहां भी आईसीयू फुल हैं, प्राइवेट वार्ड्स फुल हैं, सेमी प्राइवेट वार्ड्स फुल हैं और बड़ी जद्दोजहद के बाद आपको एक जनरल वार्ड में एडमिशन मिल पा रहा है।
तो मेरा आपसे बहुत विनम्र आग्रह है, अपनी बात को मैं आगे बढ़ाऊं इसके पहले मैं आपसे यह भी कहना चाहूंगा कि इस दौर में हमें अपनी सुरक्षा खुद करना है। मास्क लगाइए, ग्लव्स पहनिए, सैनिटाइजर का उपयोग करिए, सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करिए। हम सुरक्षित रहेंगे तो हमारा परिवार सुरक्षित रहेगा, हम सुरक्षित रहेंगे तो हम स्वस्थ रहेंगे। और आखिर क्यों आप और हम अपनी गाढ़ी कमाई का पैसा इंदौर के उन बड़े-बड़े अस्पतालों के खाते में जाने दें जिनके पेट की भूख का कभी अंत ही नहीं होना है। हाल बहुत खराब है। हमारे जनप्रतिनिधि कहते बहुत कुछ हैं कि हम ये कर रहे हैं, हम ये करने जा रहे हैं, आज हमने बैठक ली, लेकिन इनकी कोई सुन ही नहीं रहा है। ऐसा लग रहा है कि प्राइवेट अस्पताल के जो संचालक हैं उन पर किसी का बस नहीं चलता। अगर बस चलता होता तो अभी तक इस तरह की लापरवाही बरतने वाले अस्पतालों के लाइसेंस निलंबित हो गए होते। प्रशासन के बड़े अधिकारी भी बार-बार एक बात कहते हैं कि हम व्यवस्थाओं में सुधार ला रहे हैं। पिछले दिनों मुख्यमंत्री इंदौर आए थे और जब उन्हें इंदौर के इस दर्द से रूबरू करवाया गया तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि हम आपकी सेवा भावनाओं को सलाम करते हैं, लेकिन हम आपको किसी को लूटने की इजाजत नहीं देंगे। लेकिन मुख्यमंत्री जी, लूट अभी भी हो रही है, जम के हो रही है और इसे कोई रोकने वाला नहीं है। जनता का दर्द भी यही है कि आखिर उसे सुनेगा कौन, आखिर उसकी बात कब सुनी जाएगी? क्योंकि निजी अस्पतालों की जो हालत देख रहे हैं, वहां एक और चौंकाने वाली बात है कि पैसा लगाने के बाद भी इलाज व्यवस्थित नहीं हो पा रहा है। इंदौर के बाहर के जो पेशेंट इंदौर आ रहे हैं वो तो सबसे ज्यादा परेशानी का शिकार हो रहे हैं, क्योंकि वो जब इंदौर पहुंच, इंदौर जब तक वो पहुंचते हैं उनके परिजन उन्हें लेकर, तब तक मामला बहुत बिगड़ चुका होता है। और ऐसे केसेस के मामले में मृत्यु का प्रतिशत 80% तक इस शहर में जा रहा है। कुछ कीजिए, आप और हम इस शहर के ही नागरिक हैं। हमने अपने जनप्रतिनिधियों को बड़ी उम्मीद से चुना है, या प्रशासन की कमान जिनके हाथ में है वो सब वे अफसर माने जाते हैं जिन्हें मध्य प्रदेश का सबसे तजुर्बेकार अफसर माना जाता है, और सरकार ने बहुत उम्मीदों के साथ इन्हें यहां भेजा है। लेकिन इस शहर के जो हालात हैं उसे देखते हुए हमें ऐसा लग रहा है कि अभी तो निजी अस्पतालों के सामने किसी की चल नहीं रही।
लेकिन चलना जरूरी है। इस शहर की जनता की आवाज किसी को तो बनना पड़ेगा। क्या हम जनता को इन निजी अस्पतालों के हाथों में इसी तरह लुटते हुए देखते रहेंगे? क्या इंदौर का महाराजा यशवंतराव होलकर और डॉक्टर एस के मुखर्जी का जो स्वर्णिम इतिहास है उसे हम दागदार होने देंगे? नहीं, कतई नहीं। हमें उम्मीद है कि हमारे जनप्रतिनिधि हमारी आवाज बनेंगे। इस शहर में यदि दो चार बड़े अस्पतालों पे ताले लगना है, लगना है तो लगने दीजिए। यदि वो जनता के साथ लूट कर रहे हैं तो उन्हें रोकिए। दो चार अस्पतालों पे ताले लग जाएंगे तो उससे जनता की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन एक संदेश जाएगा कि इस शहर में जनता के साथ खिलवाड़ करने की इजाज़त किसी को नहीं है। आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ। DIGIANA NEWS पर खबरों का सिलसिला जारी है, जारी रहेगा।